Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ के जो सामाजिक विज्ञान है उसके महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। वो प्रश्न बात करेंगे जो कि 2022 board exam के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते हैं तो दो या तीन क्वेश्चन पक्का 2022 board exam में फंसने वाला है इस वीडियो से, ठीक है। तो वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए, तो वीडियो को आप देखते रहिए और इसको नोट्स करते रहिए, ठीक है, क्योंकि वो प्रश्न में बात करने वाला हूँ जो कि बहुत ही विगत वर्षों से लगातार वो प्रश्न रिपीटेड हो रहे हैं, वो प्रश्न इस वीडियो में बात करूँगा, ठीक है। टारगेट हम लोग का 95% है, उसी के भी पे अच्छे तरीके से हम लोग तैयारी कर रहे हैं। तो आइए पहला प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। देखिए पहला प्रश्न ही बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। देखिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस प्रश्न को आपको किसी कीमत पर ही तैयार करके जाना पड़ेगा। कह रहा है यह प्रश्न है कि पवन अपरदन किसे कहते हैं। देखिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, पवन अपरदन किसे कहते हैं। मैं पेन दूसरा ले लेता हूँ। पवन अपरदन देखिए बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अब पूछ रहा है कि पवन अपरदन किसे कहते हो, तो सिंपल देखिए आइए जानते हैं पवन अपरदन किसे कहते हैं। तो पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र से मृदा को उड़ा ले जाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, पवन अपरदन कहा जाता है। अब बहुत ही सिंपल है, देखिए कह रहा पवन द्वारा, पवन मतलब हवा द्वारा, ठीक है, हवा द्वारा जो ढालू क्षेत्र होते हैं, जैसे बड़े बड़े क्षेत्र, यहाँ पे मान लीजिए कि जैसे पहाड़ हैं, ठीक है, ढालू क्षेत्र, इन पहाड़ों से जो भी यहाँ पे बालू होंगे, ठीक है, इनको हवा द्वारा उड़ाकर यहाँ से इसको ले जाकर दूसरे जगह स्थापित करना ही क्या कहता है, पवन अपरदन कहलाता है। पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र से मृदा को क्या कर कर उड़ा ले जाने की प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, मृदा अपरदन या पवन अपरदन कर, अरे पवन अपरदन कहते हैं, ठीक है, क्योंकि पवन द्वारा, हवा द्वारा मृदा को उड़ा के ले जाया जा रहा है, ठीक है, तब पवन अपरदन उसे कहते हैं। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, पवन अपरदन में कोई दिक्कत, एक परसेंट भी दिक्कत नहीं होगी। बताइए पवन अपरदन में कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं। पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र से किसको, मृदा को उड़ा ले जाने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, पवन अपरदन कहलाती है। आपके दिमाग में भी बैठ गया होगा अच्छे तरीके से। चलिए प्रश्न नंबर पहला क्लियर हो गया ना, प्रश्न नंबर दूसरे की तरफ बढ़ेंगे। अब प्रश्न नंबर दूसरा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर दूसरा, प्रश्न नंबर दूसरा कह रहा है कि भारत की एक खाद्य फसल का नाम बताइए। तो भारत की एक हमें खाद्य फसल का नाम बताना है और जहां यह पैदा की जाती है उन क्षेत्रों का विवरण दीजिए। कह रहा है कि भारत की एक कोई खाद्य फसल का नाम बताइए और ये भी बताइए कि जहाँ यह पैदा होती है उन क्षेत्रों का आपको विवरण भी देना है, ठीक है, साथ ही साथ। तो बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आइए देखिए कैसे लिखेंगे एग्जाम में आप लोग। तो लिखिए गेहूं भारत की एक प्रमुख खाद्य फसल है। हमसे पूछा था कि भारत की एक खाद्य फसल का नाम, तो हमने एक फसल का नाम रख लिया क्या, गेहूं। कि गेहूं जो है भारत की क्या प्रमुख खाद्य फसल है। यह देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में पैदा की जाती है। कहाँ? यह देश के उत्तर भाग में और उत्तर पश्चिमी भाग में क्या किया जाता है, इसे पैदा की जाती है। किसको? गेहूं को।
देश में गेहूं उगाने वाले दो प्रमुख क्षेत्र हैं। देश में गेहूं उगाने वाले सर्वाधिक जहां गेहूं उगता है वहां पे प्रमुख क्षेत्र कौन कौन से हैं? तो एक आपका उत्तर पश्चिम में, उत्तर पश्चिम में गंगा सतलुज का मैदान और दक्कन की काली मिट्टी वाला प्रदेश, ठीक है। ये जो दो क्षेत्र हैं सबसे ज़्यादा गेहूं यहाँ पैदावार होती है गेहूं का। और बहुत ही ऐसे राज्य हैं जैसे पंजाब हुआ, हरियाणा हुआ, उत्तर प्रदेश हुआ, बिहार हुआ, राजस्थान हुआ और आपका मध्य प्रदेश हुआ, कुछ भाग में गेहूं पैदा करने का प्रमुख यह राज्य है, ठीक है। तो वैसे तो दो सबसे प्रमुख राज्य हैं, प्रमुख वहाँ पे क्षेत्र हैं जो सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पादित होता है। कहाँ? एक तो आपका उत्तर पश्चिम में गंगा सतलुज का मैदान और दक्कन की काली मिट्टी वाला प्रदेश, यहाँ पे सबसे ज़्यादा गेहूं पैदावार होती है। और बहुत सारे राज्य जैसे हमने बताया आपको पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान गेहूं और मध्य प्रदेश, यहाँ पे भी गेहूं का उत्पादन होता है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको board exam में आप लोगों को इस तरह आंसर लिखना है। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर दूसरा भी अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी क्वेश्चन नंबर दूसरे में, ठीक है। तो क्लियर हो गया ना। भारत की एक खाद्य फसल का नाम गेहूं आपने बता दिया और जहां यह पैदा होता है उसका विवरण भी आपने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके यहाँ पे लिख दिया। तो चलिए ये प्रश्न नंबर दूसरा था और प्रश्न नंबर दूसरा अगर क्लियर हो गया है अच्छे तरीके से तो प्रश्न नंबर बढ़ेंगे हम लोग तीसरे की तरफ। चलिए आइए देखिए प्रश्न नंबर तीसरा, बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी इस वीडियो में जितना भी मैं क्वेश्चन डिस्कस करूंगा सभी महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। तो सभी को एक बार देखकर अच्छे तरीके से याद करके ही आपको जाना है board exam में। तो प्रश्न नंबर तीसरा कह रहा है कि धात्विक खनिज किसे कहते हैं। क्या पूछ रहा है? धात्विक। कह रहा है कि धात्विक खनिज किसे कहते हैं, ऐसे दो खनिजों के नाम लिखिए। तो देखिए धात्विक खनिजों का नाम भी लिखना है और आपको ये बताना है कि धात्विक खनिज किसे कहते हैं, ठीक है। दो चीज़ें आपको बताना है। तो आइए देख लेते हैं कैसे लिखेंगे। तो जिन खनिजों से धातु प्राप्त होती है, जिन खनिजों से क्या होती है, धातु प्राप्त होती है, जिनमें क्या होती है, चमक होती है, तथा जिनको कूट पीट कर चादरों के रूप में ढाला जा सकता है और तारों के रूप में खींचा जा सकता है, धात्विक खनिज कहलाते हैं। धात्विक खनिज किसे कहते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों? तो जिन खनिजों से हमें धातु प्राप्त होता है, जिसमें चमक होती है और जिसको कूट पीट कर चादर के रूप में डाला जा सकता है और तार के रूप में खींचा जा सकता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, धात्विक खनिज कहते हैं। जैसे में आपका लोहा, सोना, इसको देखिए इसमें चमक भी होती है, ये इससे धातु भी प्राप्त होती हैं। इसे अगर कूटते और पीटते हैं तो चादर के रूप में फैल भी जाएंगी और आप इसे तार के रूप में भी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो उसे ही हम क्या कहते हैं, धात्विक खनिज कहते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको धात्विक खनिज में तो कोई दिक्कत नहीं होगा कि जिन खनिजों से धातु प्राप्त होती है, जिनमें चमक होती है तथा जिनको कूट पीट कर चादरों के रूप में ढाला जा सकता है और तारों के रूप में खींचा जा सकता है, धात्विक खनिज कहलाते हैं, जैसे में लोहा, सोना आदि। क्लियर? बताइए कोई दिक्कत है आप लोगों को इसमें? कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए प्रश्न नंबर तीसरा यहाँ पे अच्छे तरीके से वो आप लोगों का क्लियर होता हुआ है।
चलिए प्रश्न नंबर तीसरा अच्छे से क्लियर हो गया। प्रश्न नंबर चौथे की तरफ बढ़ेंगे। धात्विक खनिज हम लोग पढ़े ना, अब ये अधात्विक, तो धात्विक अधात्विक दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट, दोनों में से एक देता है, ठीक है, board exam में। तो यहाँ पे ये प्रश्न पूछ रहा है कि अधात्विक खनिज किसे कहते हैं, ऐसे दो खनिजों के नाम लिखिए। तो आइए अब जानते हैं कि अधात्विक खनिज किसे कहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कैसे लिखेंगे कि वे खनिज जिनमें, जिनसे धातु प्राप्त नहीं होती है, वे खनिज जिनसे धातु प्राप्त नहीं होती है अधात्विक खनिज कहलाते हैं। इन खनिजों में चमक नहीं होती है, इन खनिजों में क्या होती है, चमक नहीं होती है, तथा कूटने पीटने पर यह क्या होते हैं, टूट जाते हैं, अधात्विक खनिज कहलाते हैं, ठीक है। तो क्लियर, अधात्विक खनिज किसे कहते हैं, जिनसे हम धातु प्राप्त नहीं कर सकते हैं, जिनमें चमक भी नहीं होती है, और अगर इसे कूटते और पीटते हैं तो समझ लीजिए कि वो क्या होता है, टूट जाएगा, ठीक है। उसे ही हम क्या कहते हैं, अधात्विक खनिज कहते हैं, ठीक है। तो धात्विक और अधात्विक दोनों प्रश्न यहाँ पे अच्छे तरीके से आप लोगों को क्लियर हो गया ना, ठीक है। यहाँ पे धात्विक खनिज किसे कहते हैं ये भी क्लियर हो गया, और यहाँ पे अधात्विक खनिज किसे कहते हैं ये भी क्लियर हो गया। तो दोनों को आप लोग अच्छे तरीके से इसका अंतर आप लोग डिफाइन कर लीजिएगा, ठीक है, कि किसे क्या कहते हैं। I hope आपको क्लियर हो गया होगा प्रश्न नंबर चौथा भी, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। चलिए प्रश्न नंबर पाँचवें की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। और देखिए इसका एग्जाम्पल भी कि अधात्विक खनिज कौन कौन से होते हैं, तो अभ्रक, कोयला तथा संगमरमर आदि। तो देखिए अभ्रक जो है, कोयला और संगमरमर, ये आपका अधात्विक खनिज होता है। ये ना इसमें चमक होती है, ठीक है, ना यह इनसे धातु प्राप्त होती है। इसे जैसे ही अगर कूटते और पीटते हैं तो तुरंत यह क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। इसे क्या होता है, अधात्विक खनिज। चलिए प्रश्न नंबर पाँचवें की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर पाँचवा है, जनसंख्या के साधन कौन कौन से हैं? अरे सॉरी, जनसंचार के, जनसंचार के साधन कौन कौन से हैं? बहुत ही सिंपल दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जनसंचार के साधन कौन कौन से हैं, तो सिंपल जनसंचार के साधनों में आपका रेडियो आ जाता है, एक दूरदर्शन आ जाता है, डाकतार आ जाता है, इंटरनेट आ, चलचित्र, समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, टेलीफोन, मोबाइल आदि यह प्रमुख हैं। ये आपके जनसंचार है, जनसंचार के क्या है, साधन है, ठीक है। तो सिंपल आपसे जनसंचार के साधन कौन कौन से पूछेगा, दो नंबर का पूछा जाता है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आप बता दीजिएगा संचार के साधन रेडियो, दूरदर्शन, डाकतार, इंटरनेट, चलचित्र, समाचार पत्र, पत्रिकाएं, टेलीफोन, मोबाइल, ये सब क्या है, जनसंचार के साधन हैं, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। कोई दिक्कत आप लोगों को बताइए, कोई दिक्कत नहीं। तो इस वीडियो में देखिए टोटल हमने पांच ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बात किया, अब पांच में से पांचों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दो प्रश्न पक्का आपको लड़ेगा 2022 board exam में। तो ऐसे ही प्रश्नों को आपको पहले तैयार करना है कि जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इस वीडियो को अच्छे तरीके से डाउनलोड कर लीजिए और इसका फेयर बना लीजिए ताकि अच्छे तरीके से आप इसको नोट कर पाएँ और board exam में अच्छे से आप अंक प्राप्त कर पाएँ।
तो चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और चैनल के प्लेलिस्ट पे चले जाइए, प्लेलिस्ट पे सभी वीडियोस का मिल जाएगा आप लोगों को, अलग अलग मैथ का अलग है, साइंस का अलग है, social science का अलग है। आप क्लिक करके सभी वीडियो उपलब्ध है, वहाँ से आप उन सभी वीडियोज़ को देख लीजिए। और चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। जितना शेयर करेंगे आपके फ्रेंड्स भी इसको देखेंगे और अच्छे मार्क्स से वो भी प्राप्त कर पाएंगे। तो चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।